कि नमस्कार मैं अजरी में शौर्ट स्वागते आपका हमारी चैनल में स्वापकी बड़ी अपडेट से हम आपको रूबरू करा आने वाले हैं बता दे आपको कि सिध्धु मुसावाला हत्याकान से जुड़े संगिद आतंक ती गिरों को लेकर एना ये ने दिल्ली समेट कई आपकी जगों पर चांपे मारी की है और दूसरी तरफ समान खान की भी जान बाल बचपाई है क्योंकि मर्डर करने लिए सारी तयारिया कर लिए थी लेकिन तब ही आमने सिभु मुसे अम और में बाारे में हम विस्तार से जान ले लेटे हैं सबसे पहले बात करिए को बता दे आपको पंजाबी गायक या छापे मारी मुशेवाला की हत्या से जुड़े संगिद आतंग के गिरों के समद्ध में की गई एनाइए ने दिल्ली न्सी आर हर्याणा और पंजाब के विभेन स्थानों पर तलासी कि मुशेवाला की हत्या के बाबले में चंडीगर पुलिस ने रविवार को अंतिम आरोपी शूटर दिपक मुंडी को उनके दो सहीयोगियों के साथ पशिमंगाल के भारत नेपास सीमा से गिरफतार किया था मुशेवाला की नर्शंग हत्या के मामले में अब तक पंजाब पुलिस ने 23 आरोपियों को गिरफतार कर चुकी है चंडीगर पुलिस ने कहा कि आरोपियों को उस समय गिरफतार किया गया जब वो नेपाल भागने की कोशिश कर रहे थे गिरफतार किये गए अन्य दो लोगों की पहचान, कपिल पंडित और रजिंदर उर्फ जोकर के रूप में की गई है इस ऑपरेशन को पंजाब पुलिस की अंटी गैंक्स्टर टास्क फोर्स यानी एजी टी एफ ने दिले पुलिस और केंद्रिय एजंसियों के साथ सैयुक्त रूप से अंज़ाम दिया पंजाब पुलिस ने कहा कि जैसे ही पंजाब पुलिस ने मामले के छठे और आखरी शूटर को गिरफतार किया पूरी साजिश और तरीकों के साथ साथ इन गैंक्स्टरों के लिंक अब का भी खुलासा हुआ है पंजाब के पुलिस महादर देश रक्यानी डीजीपी गौरव यादव ने समवादाता समवेलन को संबोधित करते हुए कहा कि मुख्य हत्तार दिपक मुंदी ने पंजाबी गायक पर अंधा थून गोलिया चलाई थी बता देए कि मुसेवाला हत्याकान में कुल 35 लोग आरोपी है इन में से 23 को गिरफतार किया जा चुका है दो और धेर कर दिये गये हैं अन्य 4 आरोपी को देश से बाहर है और 6 अभी भी फरार है जबकि अमरित सर्थ के भका जो है भकना गाउं में मुडवेर के दौरां दो पुलिस वाला की हमलावरों ने गोली माल कर हत्या कर दी यह घटना पंजाब की पुलिस द्वारा 424 अन्य लोगों की सुरक्षा वापस लेरी के जहस्त एक दिन बाधी हुई थी विशेश रूप से गायक पिछले साल दिसंबर में विधान सबाद चनाव से पहले कॉंग्र पुलिवड आक्टर सलमान खान की हत्या की प्लानिंग की थी इसके लिए मुंबई में सलमान खान के घर की बार बार रेकी की गए थी मुसेवाला के हत्या के आरोपी दीपक मुंडी और इनके दो सयोगी की गिरफतारी के बाद पंजाब पलिस ने 11 सप्टमबर को एक प्रे लिखी गए थी कि उनकार उनके बेटे का हाश्रम मुसेवाला की तरह होगा इंदिया टुड़े मंजीत सहेगल की रिपोर्ट के मतावित 10 सितंबर को पंजाब पलिस ने शूटर दीपक मुंडी को गिरफतार किया था यह गिरफतारी केंद्री एजेंसियों और दिल्ली कोशिश में थे इंट्रीजेंस से मिले जानकारी के यह पूरा ऑपरेशन हुआ मंजा कोट के सभी कुछ साथ दिनों के पुलिस कस्टडी में भेज दिया है डीजीपी गौरफ यादव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि आरोपी कपिल पंडित ने पूछताच में कई जा साल पेरोल पर मिली थी इसके बाद ही वह फरार हो गया था वह अपने गाउं में हुए एक मर्डर के मामल में फरार था डीजीपी ने बताया कि इस दौरान संपत नहरा और गोल्डी ब्रार के जरीए गैंग्स्टर लॉरेंस बिस्नोई ने उससे संपर किया सलमान खान की हत कुटर दिपक मुंडी ही बैठा था उसी गाड़ी यानि बेरोल कि में गोली बारी कर मुसेवाला की हत्या कर दी गई थी कपिल पंड़ित और रजंदर रहतियार सप्लाई करने में दिपक मुंडित की थी बाद में दोनों ने चिपने की जगा व्यूप लब्द कर आई पहुचा था डीजीपी ने यह सारी जानकारिया सामने रखी बता दे डीजीपी ने बताया कि गैंस्टर गोल्डी ब्राद ने मुंडी और कपल से बादा किया था कि वह फरजी पासपोर्ट पर उन्हें दुबाई भेज देगा दोनों को नेपाल या थाइलेंड में फरज का मास्टर माइंड वही था मर्ड़केस में पंजाब पॉलिस ने अब तक कुल 35 लोगों को आरूपी बनाया है जिन मैंसे 23 लोगों को गिरफतार भी कर लिया गया है 20 जुलाई को पंजाब पुलिस ने दो कजिता रूपियों को इंकाउंटर में मार गिनाने का दावा किया चार आरोपी देश से फरार है साथ ही छे लोगों की गिरफतारी अब भी होनी है जो फरार चल रहे हैं तो इससे में अपने आप आप जो है पड़ी अपडेट आप देख सकते हैं सिदुमसेवाला के बाद जो उनके पैरेंट्स है वो जो उनके माता-पिता है उन्होंने ग चक्षा वापस लिया अपनी वावाहि कराने के लिए उनके लिस्ट को नोने सारवजनिक कर दिया था और कहीं न कहीं उनके मत मुसेवाला के माता-पिता का यहीं मानना था कि अगर यह रिपोर्ट जो है वो जानकारी सारवजनिक नहीं की गई होती कि कौन से वी आप यर अची चीज़ दिखाने के लिए अपनी तारीफ करवाने के लिए सिद्धू मुसेवाला के नाम है उन्होंने बाकी वी आइपी और वी वी आइपी के लिस्ट को शोशल मीडिया पर साजा कर दिया जिसके बाद इक इतना बड़ा हाथ्सा हो गया जिसमें अपने बेटे कि यह कहा था कि पूरे मामले में जल्द कारवाई देखने करें मिलेगी और मुसेवाला के हत्यारों को जल्द पकड़ लिया जाएगा जिसके बाद से लगतार चापे मारी देखने के लिए विली लगतार कारवाई हो रही थी और आप आनाय ये ने इसी मामले पर कई से उनके घर की जुरेकी की जारी थी ऐसे व्हक्ति में से को गिरसतार भी कर लिया गया है तो कई कहीं करिये बाल स्लमान छान के के भी जान बच गई और सिद्वार मुसे वाला केस में भी अपडेट देखने के लिए मिल रही है कि आने वा़े को गिरफतार कर दिया गया है दो को एंकाउंटर में मारके गिरा दिया गया है यानि आकड़ा 25 का हो चुका है 35 में से अभी भी दस जो है जिस में से 6 फरार चल रहे हैं और 4 जो है विदेश में हैं जिनको लेकर आगे की कारवाई जल देखने के लिए मिल सकती है तो ऐसे मामल पर आपकी जो डाय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दरूर साचा करें